सतना में नव्र निर्वाचित आदिवासी महिला जनपत सदस्य को धमकी दी गई भाशपा अध्यक्ष के पक्ष में वोट करने के लिए मंतरी राम खेलावन पटेल एवं अन्य पर प्रताड़ना के गंभीर आरोप लगाए गए हैं दरसल मामला जनपत पंचायद राम नगर का है जहां पर बीते दिनों हुए चुनाओं में राम नगर जनपत सदस्य के रूप में रेखा कोल ने विजय प्राप्त की थी मगर बीते दो तीन दिनों से लगतार पुलिस और भाजपा नेताओं द्वारा जनपत अध्यक्ष के लिए वोटिंग करने को लेकर रेखा वा उसके परिवार पर दवाब बनाए जाने के गंभीर आरोप लग रहे हैं सत्ता पक्ष के दवाद की वजह से तंग आकर रेखा कोल ने वीडियो जारीकर अपने रिस्तेदारों के यहां जाने की बाद बताई है वीडियो जारीकर रेखा ने राज्यमंत्री राम खेलावन पटेल वा अन्य पर आरोप लगाए हैं जनपत सद्स रेखा कोल ने अपने रिस्तेदारों के यहां जाने के बाद वीडियो जारीकर बताया कि इस्थानिय भाजपा नेताओं के इसारे पर इस्थानिय पुलिस उसके ससुर को थाने में बैठा कर प्रताडित कर रही है पूरे मामने पर जनपत सदसी रेखा कोल ने वीडियो जारी कर कहा है कि अभी वे सुरक्षीत हैं, मगर आगे उनके वा उनके परिवार के साथ बड़ी घटना हो सकती है। साथ ही दवाब बनाने के लिए फर्जी कारेवाही वा फसा देने की धमकी दी जा रही है। स्थेदारी में है और रोज पुलिस जाती है हमारे घर परेसान करती है हमारे घर वालों को ससुर को और हमारे ससुर को धमकी देते हैं भाजपा वाले और कुछ होगा। तो राम खिलामन पाटैल जो मंत्री हैं ग्रेश दुवेदी गोरेलाल पाटैल यह जुम्मेकार होगा। तो नादो के आहां नादभासी हमा पुता हुज जनपत मझीत गई हमें गनेदुवेदी जी और पटैल जी हमें परेसान करें सतने लगे हमाँ पघर के अमर्पार्टन मलाँ एँ हमर्पार्टन सतने लगें कारिया यह जहें जानी हमसे कागत देवाइन दू जानगा हम नपढ़े यहां न लिखे यहां और हमी कहीं पांच लाख रुपिया लगे ले और चल तो ही अबास देए थे अधिया वद्याव यह कही के लगे हम नहीं जानी हमारे साथ मां रहन हम उनके आया गए हमें घरे पहुंचा दिने हम कहीं तो ही पांच लाख रुपिया मिली अबास मिली और कोहु के साथ हम थाना पुलीस नहीं कर बाओ चाहिस हमारे घरमा पुलीस हमी परेसान करें अन हम कोहु का रपोर्ट डारन को भाई कर गनेश दुवेदी जी गोरे लाल पटायल जी हम नहीं दबाव डारा थे हम हुं का खुछ होईगा हम अहीं होईगा तगनेश दुवेदी जी अगोरे लाल पटायल जी उसके जबाबदार अभी धायक जी और पाल्टी की उन जाने हम नहीं जानी हमां जान हत्या हो तो उनके मज़ा होई